नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं janta ki aawaz और वक्त हो चुका है आज गुरुवार 6 अगस्त दोपहर की पाँच बड़ी खबरों का। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएँगे आज की मुख्य और बड़ी खबरें जो आपको जानना बेहद आवश्यक है। साथ ही दोस्तों, हम आपको बताएँगे कि ट्यूशन फीस ले सकेंगे निजी स्कूल, कोर्ट ने सरकार का फैसला बदला है। और इस वीडियो में हम जानेंगे बीकानेर जिले से जुड़ी सभी खबरें, जिसे नोखा में प्रशासन द्वारा कस्बे में वाहनों की स्पीड लिमिट तय हुई है। आइए अब देखते हैं विस्तार से। लाखों रुपए की रिश्वत लेते पकड़ा गया पालिका अधिकारी, एसीबी की भनक लगी तो जला दिया हजारों रुपए, राख होगा बनाया सबूत। गंगानगर में रिश्वत लेने वाले अफसर के गनमैन ने एसीबी टीम पर गोली चलाई थी और अब कोटा में रिश्वत लेने वाले अफसर के सहयोग से रुपए ही जला दिए। भारतीय मुद्रा का तो अपमान किया ही, साथ ही सबूत भी नष्ट करने की कोशिश की, लेकिन सबूत के तौर पर जले हुए रुपयों की राख ही एसीबी ने बरामद कर ली। दरअसल इस बार एसीबी ने देर रात कोटा में ट्रैप किया। रात 11 बजे से कार्रवाई चली और आज तड़के 4 बजे तक जारी रही। पूरा ट्रैप करीब 4 लाख रुपए का था और एसीबी को 1 लाख रुपए रंगे हाथों मिल गए। नोखा में प्रशासन द्वारा कस्बे में वाहनों की स्पीड लिमिट तय। नोखा कस्बे में तेज गति से वाहन दौड़ना आसान नहीं होगा। उपखंड मजिस्ट्रेट रमेश देव ने शहरी क्षेत्र में वाहनों की गति सीमा निर्धारित कर दी। प्राप्त जानकारी के अनुसार शहर में यातायात का दबाव बढ़ रहा है। यातायात के सुगम प्रभाव और सुरक्षा की दृष्टि से शहर के मार्गों पर मोटर वाहनों की गति को नियंत्रित करना जरूरी हो गया था। उपखंड मजिस्ट्रेट रमेश देव ने 6 अगस्त को कस्बे के विभिन्न मार्गों पर वाहनों की गति सीमा तय कर दी। इन क्षेत्रों में प्रशासन की नजर रहेगी। अगर वाहन निर्धारित सीमा से तेज हुआ तो उसका निर्धारित जुर्माना लगाया जाएगा। सियासी जंग के चलते फिर अटकी राजनीतिक नियुक्तियाँ, कार्यकर्ताओं को और करना होगा लंबा इंतजार। सरकार बनने के बाद से पिछले डेढ़ साल से राजनीतिक नियुक्तियों का इंतजार कर रहे कार्यकर्ताओं को अब इसके लिए और लंबा इंतजार करना पड़ेगा। पहले कोरोना संकट, फिर राज्यसभा चुनाव और अब सत्ता संघर्ष को लेकर दो धड़ों के बीच चल रही सियासी लड़ाई के चलते राजनीतिक नियुक्तियां एक बार फिर से अटक गई हैं। राजनीतिक नियुक्तियां होंगी भी या नहीं, इस पर फिलहाल संशय बना है। वहीं राजनीतिक नियुक्तियां नहीं से कार्यकर्ता और नेता निराश है। ट्यूशन फीस ले सकेंगे निजी स्कूल, कोर्ट ने सरकार का फैसला बदला। कोरोना वायरस से उपजे हालात के बीच देश भर के स्कूल और कॉलेज 5 महीने से बंद हैं। ऐसे में पेरेंट्स पर बच्चों की फीस का बोझ भी पड़ रहा है, जिसे लेकर विभिन्न राज्यों में पेरेंट्स द्वारा विरोध प्रदर्शन किया गया तो कई जगह ये मामला कोर्ट में भी पहुंचा। ऐसे एक मामला गुजरात हाईकोर्ट से राज्य सरकार ने के उस फैसले को बदल दिया है, जिसमें दोबारा खोले जाने तक स्कूलों पर ट्यूशन फीस लेने पर रोक लगाई गई थी। अब हाईकोर्ट ने अपने फैसले में साफ कर दिया है कि निजी स्कूल ट्यूशन फीस ले सकेंगे। दरअसल गुजरात सरकार ने 16 जुलाई को आदेश जारी किया था कि निजी स्कूल हालात समान होने तक पेरेंट्स से ट्यूशन फीस नहीं वसूल सकेंगे। मगर अब गुजरात हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस विक्रम नाथ और जस्टिस जे बी पारदीवाला की डिवीजन बेंच ने अपने फैसले में कहा, बच्चों को शिक्षा मुहैया कराने और स्कूलों को चलाए रखने के लिए एक संतुलन की जरूरत है।
चलती बस के टायर फटने से अंदर बैठे शख्स के टूट गए पैर। चलती बस के टायर फटने से बस के अंदर बैठे एक व्यक्ति के दोनों पैर टूट गए। इस संबंध में पीड़िता के पुत्र ने बस चालक के खिलाफ बस को लापरवाही और तेज गति से चलाने का आरोप लगाते हुए छतरगढ़ पुलिस थाने में मुकदमा दर्ज कराया। इंदिरा कॉलोनी बीकानेर निवासी जावेद खान पुत्र मकसूद अली का आरोप है कि 28 जुलाई को उसके पिता मकसूद अली बस नंबर आर्ज zero seven P A two five nine nine में सवार होकर जा रहे थे। बस चालक ने बस को गफलत और लापरवाही से चलाया, जिससे बस के टायर फट गए। टायर फटने के कारण बस में बैठे उसके पिता मकसूद अली के दोनों पैर टूट गए। पुलिस ने परिवादी की रिपोर्ट पर बस चालक के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू की है। देश और प्रदेश की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिए।